नमस्कार। हम्म, क्या हाल चाल है? सब ठीक हैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपनों और अपने को ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो वीडियो जरूर देखो और जरूर दिखवाओ, ठीक है? आ जाओ। देसी देख, बिगर ब्रेक, बिगर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बात होगी 2022 यूपी विधानसभा चुनाव में mayawati की जीत पक्की है। अच्छी लगी तो आ जाओ। 2022 यूपी विधानसभा चुनाव में क्यों लग रहा है कि जीत जाएंगी mayawati? आपको तो पता ही है कि 2022 में उत्तर प्रदेश समेत 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन सभी की निगाहें उत्तर प्रदेश पर ही टिकी हैं और या की वजह भी साफ है। वजह है कि उत्तर प्रदेश राजनीतिक रूप से काफ़ी बड़ो राज्य है और बड़े बड़ो भी इतनों के अगर कोई राजनीतिक पार्टी या गठबंधन को केंद्र की सत्ता पे अधिकार जमानो है तो यूपी की सत्ता में आनो परंपरागत रूप से पहली और आखिरी सीढ़ी मानी जावे है। पर उत्तर प्रदेश की राजनीति भी बड़ी अजीब है, जाए समझ पानो हर काई के लिए संभव ना है पावे। लेकिन बड़ो सवाल है कि यूपी में है रहे आगामी विधानसभा चुनाव में कौन को पलड़ा कितनो भारी है। वैसे तो राज्य में बीजेपी की सरकार है और वो फिर से सत्ता में वापसी के नैया कोशिश कर रही है, तो संग ही सपा गठबंधन भी अपने अनुसार प्रशासन मतलब प्रयास कर रहा है ताकि सत्ता पे अधिकार जमाया जा सके। तो वहीं कांग्रेस समेत अन्य दूसरी राजनीतिक पार्टी भी अपनो दमखम दिखाने की कोशिश में जुटी हैं। लेकिन एक ऐसी पार्टी भी है जहाँ पे मीडिया चर्चा कम कर रही है और वो पार्टी कोई और नहीं बल्कि mayawati की बहुजन समाज पार्टी यानी कि बीएसपी है। मीडिया भले ही mayawati की पार्टी बीएसपी को लेकर इतनी चर्चा ना करे जितनी की करी जानी चाहिए, पर यह सच्चाई ते कोई आंख नहीं मूंद सके कि आगामी विधानसभा चुनाव में mayawati सत्ता में आ सके हैं और वाकी सीधी सी वजह उनको अपनो वोट बैंक तो है ही, लेकिन दूसरे वर्ग ते भी या बार उन्हें वोट मिलतो दिखाई दे रहा है। तो गलत नहीं होगो, ये कहनो गलत नहीं होगो जो अभी ते ही दिख भी रहो है। आपको याद होगो कि 2007 में बीएसपी ने दो हज़ार दो सौ छह सीटन पर दर्ज जीत दर्ज करके स्पष्ट बहुमत के संग उत्तर प्रदेश में सरकार बनाई ही।
हालांकि 2012 में हुए यूपी विधानसभा चुनाव में mayawati की पार्टी बीएसपी को लगभग 80 सीट ही मिली ही और दूसरे पायदान पे आ गई ही। लेकिन 2014 के लोकसभा चुनाव की बात करी जाए तो यहाँ में बीएसपी को एक भी सीट नहीं मिल पाई और हर काय को हैरत में डाल दियो या बात ने। जब वजह ते कि चर्चा होने लगी कि शायद mayawati की राजनीति समाप्ति की ओर है और यह बात को वह बखत बल मिलतो दिखाई दियो जब 2017 के यूपी विधानसभा चुनाव में mayawati की बीएसपी लगभग 19 सीटन पे ही सिमट के रह गई। लेकिन हुआ क्या, क्या कि सच में mayawati की राजनीति की समाप्ति की ओर जाने लगी? नहीं, बिल्कुल भी ना, क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव में बीएसपी ने 10 सीटन पे जीत दर्ज करके न सिर्फ उन अटकलन को समाप्त कर दियो, जा, जाते मान जान लगो हो कि अब mayawati की राजनीति पाताल में जा चुकी है, बल्कि उनके विरोधिन के भी होश उड़ गए और गई गो 2019 को साल हो जहां ते mayawati ने जोरदार वापसी कर या बात के स्पष्ट संदेश दे दिए कि कोई भी बीएसपी को हल्के में लेने की भूल न करे। इतना ही नहीं, mayawati ने यह बात को और भी साफ कर दियो कि 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव में उनकी जीत सुनिश्चित मानी जानी चाहिए। दरअसल में है क्या? दरअसल में राजनीति तो राजनीति है। एक कहावत है ना, कहीं की ईंट कहीं को रोड़ा, भागवती ने कुनबा जोड़ा। तो राजनीति कुनबा जोड़ने वाली कहानी है। और बसपा सुप्रीमो और उनके पंडित जी लग रहे हैं सतीश चंद्र मिश्रा जी, जोड़ तोड़ में लोग भी परेशान हैं ही हैं। ठीक है, ब्राह्मण आ गए, किसान भी आने की उम्मीद है, उनके जो है अपनो वोट बैंक है ही है। जब सगरी महफिल सजेगी तो मुस्लिम अपने आप आ ही जाएंगे। तो ये एक कुनबा जोड़ने वाली कहानी दिख रही है। हालांकि अभी थोड़ी सी जल्दबाजी है क्योंकि समय बहुत है, छः महीना को समय, तो स्थिति धीरे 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 क्लियर है रही है। लेकिन फिर भी उम्मीद पे दुनिया कायम है और उम्मीद पूरी पूरी लग रही है। ठीक है, आगे तो कुदरत जाने, जो होगी सब सामने आ जाएगी। ठीक है, अगर आपको वीडियो सही लग रही है तो यार ठोको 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 ठोको, आगे बढ़ाते रहो, आगे बढ़ाते रहो, हमारे हौसला को भी बढ़ाते रहो। ठीक है, नई वीडियो में फिर दोबारा मुलाकात होगी। देसी देख बिगर ब्रेक बिगर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।